हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Supriya Ranjan. Data structure and algorithm using C के एक नए लेक्चर में आपका स्वागत है। आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि algorithms and IT'S characteristics, algorithms क्या होते हैं और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या होते हैं उसके बारे में हम जानेंगे आज। फिर ABSTRACT DATA TYPES ADT, ABSTRACT DATA TYPES ADT के बारे में आज हम जानेंगे। अगर हम एडीटी समझ गए ना तो जो बेस होता है DATA STRUCTURE का वो हम समझ जाएंगे। फिर ADT and DS, ADT और डीएस को कैसे रिलेट करते हैं वो हम जानेंगे। एडीटी मतलब ABSTRACT DATA TYPES और डीएस मतलब DATA STRUCTURE. तो हम आगे देखते हैं एल्गोरिदम्स के बारे में। Algorithms in computer science an algorithms is a procedure having well defined step for solving a particular problem. Computer science में एल्गोरिदम्स हम किसे बोल सकते हैं? एक प्रोसीड्यूर है। क्या प्रोसीड्यूर है? वेल डिफाइंड स्टेप का। एल्गोरिदम्स एक प्रोसीड्यूर है वेल डिफाइंड स्टेप का for solving a particular problem. किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एल्गोरिदम्स क्या है? एक प्रोसीड्यूर है वेल डिफाइंड स्टेप का किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। एल्गोरिदम क्या है? एक प्रोसीड्यूर है वेल डिफाइंड स्टेप्स का, वेल डिफाइंड स्टेप्स का किसी भी पार्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। ठीक है। It takes a set of inputs and produce the desired output. क्या ये एल्गोरिथम क्या है? सेट ऑफ इनपुट्स लेता है, मतलब एन नंबर ऑफ इनपुट्स लेता है, लेता है और एक डिजायर्ड आउटपुट प्रोड्यूस करता है। ठीक है, इसका रियल टाइम एग्जांपल लो कि आप चाय बनाते हो, ठीक ना, क्या करते हो, एक पतीला लिया, ठीक है, उसको गैस स्टोव पे चढ़ाया, फिर गैस स्टोव ऑन किया, फिर उसमें पानी डाला, ठीक, पहला इनपुट, दूसरा दूध डाला, दूसरा इनपुट, फिर तीसरा चाय पत्ती, फिर चौथा चीनी, ये डाला, फिर आपने उसे बॉयल किया, मतलब प्रोसेस किया, फिर उसका क्या होगा, स्टेयर से स्टेयर करके उसे एक कप में निकाल करके दे दिया, मतलब आपको आउटपुट मिल गया चाय। तो आपने इनपुट क्या क्या दिया, आपने पानी दिया इनपुट, दूध दिया, फिर चाय पत्ती, चीनी और एक गैस, गैस भी तो दिया ना, वो भी तो इनपुट ही हुआ, ये दिया आपने और आपका आउटपुट क्या आया, चाय आ गया। ठीक है, एन नंबर ऑफ इनपुट्स गए, उसके कुछ स्टेप थे कि पहले ये डालना है, फिर ये डालना है, फिर ये डालना है, उसके कुछ स्टेप थे और फिर आपको आउटपुट में चाय मिल गया। तो ये भी एक प्रोसीड्योर ही हो गया वेल डिफाइंड स्टेप का फॉर सॉल्विंग अ प्रॉब्लम, मतलब चाय बनाने की प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एल्गोरिदम है ना, इसे एल्गोरिदम कह सकते हैं। ठीक है, इसे रियल, रियल टाइम मतलब एग्जांपल से हम समझ गए एल्गोरिदम्स क्या होता है। अब देखिए यहाँ पे फॉर एग्जांपल यहाँ पे भी दिया गया, कंप्यूटर साइंस के लैंग्वेज हम समझे तो एग्जांपल यहाँ पे दिया हुआ है, add two numbers enter by the user, user के थ्रू दो नंबर ऐड डाला दिया गया तो उसको ऐड कैसे करते हैं। तो स्टेप वन में एल्गोरिदम देखिए ऐसे ही बनाते हैं, एल्गोरिदम जो है हमारा ऐसे ही बनाते हैं एल्गोरिदम्स, है ना। तो स्टेप वन में क्या लिखिए, स्टार्ट, स्टार्ट कीजिए, किसी भी चीज़ को बनाने के पहले स्टार्ट तो करना पड़ेगा, है ना। ठीक है, चाय बनाना भी आप स्टार्ट करते हो तभी तो एंड होता है। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं फर्स्ट स्टेप में। दूसरा स्टेप है declare variable num one, num two, sum. तीन वेरिएबल डिक्लेयर किए हमने, num, num one, num two, sum. C में आपने, सी में आपने पढ़ा ही होगा टू नंबर का ऐड करने के लिए कैसे हम प्रोग्राम बनाते हैं। तो यहाँ पे तीन वेरिएबल लिए हमने, नम वन, नम टू और सम। ठीक है, रीड, फिर स्टेप थ्री है read value num one and num two. Num one और नम टू में हम लोग वैल्यू रीड करते हैं, जो यूजर के थ्रू दिया गया उससे हम लोग रीड करते हैं। फिर चौथा स्टेप है add num one and num two and assign the result to the sum. Num one और नम टू को ऐड करना है प्लस ऑपरेटर की हेल्प से और फिर उसे सम टू में असाइन कर देना है, मतलब सम में असाइन कर देना है। सम में क्या गया, नम और नम टू प्लस होकर के सम में असाइन हो गया, ठीक है। फिर है fifth step display sum. Display sum, sum को हम डिस्प्ले कर देते हैं, मतलब चाय को हम कप में करके दे देते हैं। फिर हो गया सिक्स स्टेप स्टॉप। स्टॉप मतलब हमारा ALGORITHM खत्म। स्टार्ट से होता है, स्टार्ट से स्टार्ट होता है और स्टॉप से स्टॉप हो जाता है। तो ये हमारा ALGORITHM बन गया टू नंबर को ऐड करने का, ठीक है। एक और एग्जाम्पल हम लेते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है find the largest number among three number. Three number दिया गया, उसमें हमको लार्जेस्ट नंबर निकालना है, ठीक है। तो हम पढ़ते हैं, पहला स्टेप क्या है, स्टार्ट करने का। दूसरा स्टेप है declare variable A B C. तीन वेरिएबल डिक्लेयर किए, तीन नंबर में लार्जेस्ट बताना है, तो तीन वेरिएबल हमने डिक्लेयर किए ए बी सी, ठीक है। फिर है step three read variable A B C. फिर ए और बी और सी तीन वेरिएबल को हमें रीड करना है, रीड कर लिया हमने। फिर हम इफ कंडीशन लगाते हैं। Step four, if A greater than B, अगर ए बी से बड़ा है तो हम क्या करेंगे, फिर से चेक करेंगे if A greater than C, अगर ये भी बड़ा है तो हम क्या करेंगे, display A is the largest number. ऐसा क्यों हुआ, देखिए यहाँ पे ए क्या है, बी से बड़ा है और ए सी से भी बड़ा है, तो ए क्या सबसे बड़ा है, तो display A is the largest number, ठीक है। अगर नहीं तो इस else display C is the largest number. C क्यों, क्योंकि देखिए ए जो है बी से बड़ा है, ठीक है, ए बी से बड़ा है, मतलब बी से बड़ा क्या है ए, और सी जो है वो ए से भी बड़ा है, सी जो है ए से भी बड़ा है, तो वो बी से तो बड़ा हुआ ही, तो display C is the largest number. अगर ये अगर यहाँ पे ए ग्रेटर देन सी नहीं हुआ तो हमारा सी क्या हो जाएगा, सबसे बड़ा नंबर हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया इस इफ के लिए इल्स हो गया। अब इस इफ के लिए इल्स यहाँ पे है, ठीक है। यहाँ पे इल्स में क्या लिखा गया है, इफ अगर अगर ए जो है वो बी से बड़ा नहीं है तो इल्स में क्या आएगा, if B is greater than C. अगर ए से बड़ा बी नहीं है, बी छोटा है, अगर ए छो, सॉरी ए छोटा है अगर बी से, तो बी हम फिर चेक करेंगे कि क्या बी सी से बड़ा है कि नहीं है। अगर बड़ा है तो display B is the largest number. अगर बी सी से बड़ा है और ए से ए से भी बड़ा है तो हमारा क्या हो जाएगा, बी लार्जेस्ट नंबर हो जाएगा। Else display C is the greatest number. अगर नहीं तो हमारा क्या होगा, सी ग्रेटेस्ट नंबर हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पे हुआ था वैसे ही यहाँ पे हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए जो ए है वो बी से छोटा है तभी तो ये एल्स में आया, और जो सी है वो बी से भी बड़ा है तो ए से भी बड़ा हो गया। तो अगर अगर ये भी कंडीशन फॉल्स हो जाएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, display C is the greatest number, ठीक है। फिर लास्ट स्टेप क्या है, स्टॉप। फिर ये जब बन गया ये डिस्प्ले हो जाएगा, फिर स्टॉप हो जाएगा। इसे एग्जाम्पल हम लेते हैं, जैसे कि तीन यहाँ पे नंबर लेना है, ठीक है ना, तीन नंबर लेना है तो हम लोग तीन नंबर लेते हैं, एट सेवन नाइन, ठीक है, तीन नंबर ले लिए हमने। फिर चेक करेंगे if A is greater than B, A क्या है, एट इज, यहाँ पे हम चेक करते हैं eight is greater than seven, क्या ये ट्रू है, हाँ ट्रू है, तो हम यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे हम चेक करते हैं if A is greater than C, क्या ए सी से भी बड़ा है? तो ये तो फॉल्स हो गया, ये तो फॉल्स हो गया। तो हम इसके एल्स में आएंगे, यहाँ पे क्या हो जाएगा, display C is the greatest number. तो ग्रेटेस्ट नंबर क्या आ जाएगा हमारा 9। ग्रेटेस्ट नंबर क्या हो जाएगा 9। तो क्या इन दोनों में 9 बड़ा है? हाँ है। तो क्या हो गया, हमारा ये ALGORITHM बन गया, बन गया एक ALGORITHM, हमारा आउटपुट भी आ गया। हमने इनपुट दिया, 3 इनपुट दिया और हमारा आउटपुट आ गया 9, ठीक है। तो ये ALGORITHM बन गया किस चीज़ का, ग्रेटेस्ट नंबर फाइंड करने का 3 में, ठीक है। ये हो गया ALGORITHM. अब हम आगे देखते हैं। फिर यहाँ पे है हमें क्या पढ़ना है, what are the characteristics of an algorithm. Algorithm का क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होता है। तो यहाँ पे कुछ दिए हुए हैं, well defined inputs, well defined outputs, finiteness, feasible, language independent और clear and unambiguous, clear and unambiguous. तो एक एक करके हम सारे पॉइंट को समझते हैं कि आखिर क्या लिखा हुआ है यहाँ पे। फिर यहाँ पे ALGORITHM का पहला पॉइंट क्या है, क्लियर एंड अनएम्बिगुअस, क्लियर और अनएम्बिगुअस। इसमें पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है, the algorithm should be clear and unambiguous, each of its step should be clear all aspects and must be lead to only one meaning. मतलब कि ALGORITHM जो होगा वो क्लियर होना चाहिए और अनएम्बिगुअस होना चाहिए। मतलब कि जो ALGORITHM इसमें जो कुछ लिखा हुआ है उसका सिर्फ एक ही मीनिंग निकले, मतलब एक कुछ लिखा हुआ है उसका एक से ज़्यादा मीनिंग ना निकले। जैसे कि आप एग्जाम्पल लो, इंग्लिश में एक वर्ड होता है cell, C E double L cell, इस वर्ड का कितना सारा मीनिंग निकलता है। सेल मतलब क्या होता है, बायोलॉजी में आप सेल पढ़ते हो उसे भी सेल कहते हैं। सेल मतलब जेल भी होता है, सेल मतलब बैटरी भी होता है, ठीक है ना। सेल मतलब बहुत कुछ होता है। तो उसका एक वर्ड का बहुत सारा मीनिंग निकल रहा है, तो ये एम्बिगुअस होगा, अनएम्बिगुअस तो हुआ नहीं। तो ALGORITHM ऐसा नहीं होना चाहिए, जो भी हम ALGORITHM बनाते हैं उसका सिर्फ एक ही मीनिंग निकलना चाहिए। तो algorithm should be clear and unambiguous. फिर दूसरा कैरेक्टरिस्टिक्स है well defined inputs. If an algorithm say to take inputs it should be well defined. अगर कोई ALGORITHM कह रहा है कि उसे इनपुट चाहिए तो इनपुट हमारा वेल डिफाइंड होना चाहिए। ये नहीं कि हम कुछ भी इनपुट डाल दिए, जिसका जरूरत नहीं है वो भी इनपुट हम डाल दिए, नहीं, वो हम इनपुट नहीं लेंगे, जिसका जरूरत हो सिर्फ वही इनपुट लेंगे। तो वेल डिफाइंड इनपुट होना चाहिए, as well as well defined output. Output भी हमारा वेल डिफाइंड होना चाहिए। The algorithm must be clear, clearly defined what output will be yield and it should be well defined as well. कोई भी ALGORITHM क्या आउटपुट प्रोवाइड करेगा, क्या आउटपुट जनरेट करेगा, वो भी क्लियर होना चाहिए, ठीक है। वेल डिफाइंड इनपुट के साथ वेल डिफाइंड आउटपुट भी होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कुछ भी आउटपुट आ रहा है, हमें चाहिए प्लस चाहिए, हमें माइनस करके आ रहा है, तो वैसा नहीं होना चाहिए। जो हम इनपुट दे रहे हैं उस पर जो भी ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है उसके हिसाब से आउटपुट आना चाहिए। फिर है finiteness. The algorithm must be finite, that is it should be terminate after a finite time. मतलब कि एक ALGORITHM फिनाइट होना चाहिए, मतलब कि क्या कि वो एक पर्टिकुलर टाइम में ख़त्म हो जाए। ऐसा नहीं कि कोई ALGORITHM बना दिए वो चलता ही जा रहा है, चलता ही जा रहा है, चलता ही जा रहा है, ठीक है, वैसा नहीं होना चाहिए, वो एक टाइम पे ख़त्म हो जाना चाहिए, ठीक है। फिर है feasible. The algorithm must be simple, generic and practical such that it can be executed with the available resources. It must not contain some future technology or anything.
ALGORITHM क्या होना चाहिए? फिजिबल होना चाहिए, सिंपल, जेनरिक और प्रैक्टिकल होना चाहिए। मतलब कि क्या ALGORITHM जो है आज के जो रिसोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हो उस रिसोर्सेज से वो बने, उसी रिसोर्सेज में वो बन के ख़त्म हो जाए। ऐसा नहीं कि कुछ ऐसा उसमें लिख दिए हैं जो कि हमें फ्यूचर में उस टेक्नोलॉजी को यूज करने वाले, फ्यूचर में वो टेक्नोलॉजी बनने वाली है, अभी तो वो टेक्नोलॉजी है नहीं, तो वैसा ALGORITHM बना के हम क्या करेंगे, कोई फ़ायदा नहीं है। तो वैसा ALGORITHM बनाएं जिस, जो, जिसे इम्प्लीमेंट करने के लिए हमारे पास रिसोर्स अभी प्रेजेंट में अवेलेबल हो, ठीक है। फिर यहाँ पे है last, language independent. The algorithm design must be language independent, that is it must be just plain inst-, instruction that can be implemented in any language and yet the output will be same as expected. मतलब कि ALGORITHM क्या है कि वो लैंग्वेज इंडिपेंडेंट होना चाहिए। किसी भी, अगर कोई ALGORITHM बनाते हैं तो वो किसी भी लैंग्वेज में चल जाए, ठीक है। ALGORITHM क्या है तो वेल डिफाइंड स्टेप्स हैं किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, प्रोसीड्यूर है एक तरह का, ठीक है। तो उसे हम किसी भी लैंग्वेज में इम्प्लीमेंट करें तो इम्प्लीमेंट ईजिली हो जाए और आउटपुट भी क्या हो, हमारा आउटपुट भी हो हमेशा सेम हो एज एक्सपेक्टेड। जो हम आउटपुट चाहते हैं वही आउटपुट हो और हर बार आउटपुट सेम हो एक ALGORITHM पे। ऐसा नहीं कि इस लैंग्वेज में कुछ और आउटपुट आ रहा है, दूसरे लैंग्वेज में कुछ और आ रहा है, सी में कुछ और आउटपुट आ रहा है, पाइथन में कुछ और आउटपुट आ रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। सारे लैंग्वेज में आउटपुट सेम होना चाहिए और एक्सपेक्टेड होना चाहिए, जो हम चाहते हैं वही आउटपुट आना चाहिए। तो ये है कुछ CHARACTERISTICS। आगे हम देखते हैं एडवांटेज और डिसएडवांटेज ऑफ ALGORITHMS। फिर है एडवांटेजेस ऑफ ALGORITHMS। ALGORITHMS के क्या-क्या एडवांटेज होते हैं वो हम देखते हैं। It is easy to understand. ALGORITHMS क्या है, ईजी टू अंडरस्टैंड है, सही बात है। इंग्लिश टाइप लैंग्वेज में लिखा हुआ है तो आप उसे ईजिली पढ़ के समझ सकते हो कि आखिर क्या करना है उसमें, ठीक है। An algorithm is a step wise representation of a solution to a given problem. ALGORITHM क्या है, स्टेप वाइज, स्टेप वाइज रिप्रेजेंटेशन है। किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए उसके हम क्या करते हैं, स्टेप्स बना करके उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये हमारा ALGORITHMS हो जाता है। तो अगर हम किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए उसके स्टेप्स बनाते हैं तो प्रॉब्लम सॉल्व करना ईजी हो जाता है, तो ये भी एक एडवांटेज है। In algorithm, the problem is broken down into smaller pieces or steps. Hence, it is easier for a programmer to convert it into an actual program. ALGORITHMS क्या होता है, स्टेप्स में, स्मॉलर पीसेस में किसी भी प्रॉब्लम को हम स्मॉलर पीसेस में डिवाइड करके उसके स्टेप्स बना देते हैं, ताकि जो भी प्रोग्रामर हो, जो ALGORITHM को इम्प्लीमेंट कर रहा हो किसी भी लैंग्वेज में, तो वो ईजिली, ईजी वे में उसे इम्प्लीमेंट कर सके। तो ALGORITHM का ये भी क्या है, एक एडवांटेज है, क्योंकि स्टेप होते हैं इसमें, स्टेप वाइज रिप्रेजेंटेशन होता है, तो प्रोग्रामर ईजिली उसे PROGRAMMING लैंग्वेज में कन्वर्ट कर सकता है, ठीक है। फिर हम देखते हैं disadvantage of ALGORITHMS। Writing an algorithm take a long time, so it is time consuming. किसी भी ALGORITHM को लिखना, ठीक है, इंग्लिश टाइप लैंग्वेज में आप लिख रहे हो तो उसको लिखना क्या है, टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है, तो ये एक इसका डिसएडवांटेज है। Understanding complex logic through algorithm can be very difficult. किसी भी कॉम्प्लेक्स लॉजिक को समझना ALGORITHM के थ्रू थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। कोई कॉम्प्लेक्स मैथमेटिक्स कैलकुलेशन करना हो तो ALGORITHM के थ्रू उसको लिखना डिफिकल्ट हो जाता है, तो ये एक डिसएडवांटेज है ये भी। Branching and looping statement are difficult to show in ALGORITHMS.
ब्रांचिंग और लूपिंग मतलब इफ इल्स वाला स्टेटमेंट हो या फिर लूप वाला स्टेटमेंट हो तो ALGORITHM में उसे लिखना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, थोड़ा मतलब डिफिकल्ट हो जाता है उसको शो करना, ठीक है। तो ये भी एक ALGORITHM का डिसएडवांटेज है। तो आपका ALGORITHM यहाँ पे खत्म होता है। अब है हमारा ABSTRACT DATA TYPES. ABSTRACT DATA TYPES बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे समझ जाओगे तो DATA STRUCTURE का बेस आप समझ जाओगे, ठीक है। ABSTRACT DATA TYPES की थ्योरी पे आने के पहले मैं थोड़ा सा समझाती हूँ ताकि थ्योरी पे आए तो आपको और अच्छे से समझ में आए। ABSTRACT DATA TYPES क्या होता है कि इसमें हम सिर्फ ज़रूरत का चीज़ यूज़र को दिखाते हैं, मतलब कि यूज़र को तो पता होता है कि हमें क्या करना है, बट वो चीज़ बैकएंड में कैसे परफॉर्म हो रही है, उसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे हुआ, वो हम यूज़र को नहीं बताते हैं। जैसे कि मैंने एग्जांपल दिया था आपको प्रीवियस लेक्चर में कि आप किसी होटल में जाते हो, वहाँ पे आप पाव भाजी ऑर्डर करते हो, तो आपको वेटर आया, आपका ऑर्डर लिया और चला गया और आपको आकर के आपको पाव भाजी दे देता है, पर वो पाव भाजी में कैसे कैसे वो बना, उसकी रेसिपी क्या थी, उसमें क्या क्या एलिमेंट डाले गए, वो आपको उससे उससे आपको मतलब नहीं है। उससे उस, उसी तरीके से यहाँ पे क्या होता है ABSTRACT DATA TYPES में, एडीटी में क्या होता है कि यूज़र को बस पता होता है कि हमें ये फंक्शन को परफॉर्म करवाना है, ठीक है ना, ये ये फंक्शन को परफॉर्म करवाना है, बट वो फंक्शन सिर्फ परफॉर्म करवा देता है, लेकिन उसका इम्प्लीमेंटेशन हुआ है कैसे, पीछे मेमोरी में उसका कैसे इम्प्लीमेंटेशन है उससे मतलब नहीं है। जैसे आपको पाव भाजी की रेसिपी से मतलब नहीं था, वैसे यूजर को यहाँ पे जो भी फंक्शन है, जो भी एडीटी है, उसके इम्प्लीमेंटेशन से मतलब नहीं है। एडीटी क्या होता है, तीन तरह के होते हैं, लिस्ट एडीटी, स्टैक एडीटी और क्यू एडीटी। लिस्ट एडीटी आपके सिलेबस में मुझे नहीं मिला, लेकिन स्टैक और क्यू था, तो हम स्टैक और क्यू को पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब उस पर आते हैं कि वो क्या होता है। देखिए स्टैक स्टैक कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है ना, स्टैक कुछ इस तरीके से होता है, इसका डायग्राम कुछ इस तरीके से बनाते हैं ना, बट क्या मेमोरी में इसी तरीके से इंप्लीमेंट होता है? नहीं, मेमोरी तो इस तरीके से होता है ना, उसमें तो रोज और कॉलम्स बने हुए रहते हैं, रोज और कॉलम्स बने हुए रहते हैं इस तरीके से, है ना, इस तरीके से इसमें रोज और कॉलम्स बने हुए रहते हैं। अब बताइए कि इसमें इसका इम्प्लीमेंट कैसे होगा, इसका इम्प्लीमेंट कैसे होगा, ठीक है ना। तो ये तो इस तरीके से होगा नहीं, इस तरीके से होगा नहीं, तो इसका इम्प्लीमेंट हम लोग एरे की हेल्प से करते हैं या फिर हम लोग लिंक लिस्ट के हेल्प से करते हैं। स्टैक का इम्प्लीमेंटेशन हम लोग एरे के हेल्प से कर सकते हैं या फिर लिंक लिस्ट के हेल्प से कर सकते हैं। अगर हमें स्टैटिक वे में करना हो तो हम एरे का यूज करेंगे, अगर डायनेमिक वे में करना हो तो हम लोग लिंक लिस्ट का यूज करेंगे। Static data static DATA STRUCTURE क्या होता है कि वैसे DATA STRUCTURE जिसमें हम मेमोरी एलोकेट करते हैं रन टाइम से पहले, ठीक है। और डायनेमिक DATA STRUCTURE क्या होता है, वैसा DATA STRUCTURE जहाँ पे हम लोग रन टाइम के दौरान मेमोरी एलोकेट करते हैं डेटा को। अब ये क्या बोल दिया मैंने, static, dynamic, run time, memory allocation, तो ये आपको आगे समझ में आएगा, बस आप ये जान लो। स्टैक एक एडीटी है जिसका हम लोग इम्प्लीमेंटेशन एरे की हेल्प से कर सकते हैं और लिंक लिस्ट के हेल्प से कर सकते हैं।
अगर स्टैटिक वे में करना हो तो हम लोग एरे की हेल्प से करेंगे और डायनेमिक वे में करना हो तो हम लोग लिंक लिस्ट के हेल्प से करेंगे, ठीक ना। तो स्टैक हमारा एडीटी होता है। इसमें बहुत सारे फंक्शन हो गए, initialize, push, pop, peek, size, empty, is full, तरह तरह के फंक्शन हो गए। अगर यूजर को इसका यूज करना हो, जैसे कि स्टैक का यूज हम इनफिक्स टू पोस्टफिक्स में करते हैं ना, करते हैं, आपके सिलेबस में भी पढ़ना है, तो उसमें हम सीधा यूजर क्या करेगा, पुश फंक्शन को कॉल करेगा, पॉप फंक्शन को कॉल करेगा, पीक फंक्शन को कॉल करेगा। बट इस सारे फंक्शन का इम्प्लीमेंटेशन कैसे हुआ है मेमोरी में, किसके हेल्प से, एरे के हेल्प से या लिंक लिस्ट के हेल्प से, कैसे मेमोरी में, मतलब एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन मेमोरी में किस तरीके से हुआ है। यहाँ पे भी डेटा कैसे स्टोर होगा, इसी तरीके से स्टोर होगा, सीक्वेंशियल वे में या भी लीनियर वे में, जैसे भी स्टोर होगा तो मेमोरी में तो इस तरीके से स्टोर होगा, पर इसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे हुआ वो यूजर से उसको मतलब नहीं होता है, तो इसे हम एडीटी कहते हैं। उसी तरीके से हमारा क्यू भी है, क्यू भी एक तरह का क्या है, एडीटी है। इसका देखिए ये कुछ इस तरीके से इसका डायग्राम होता है, ठीक है ना, इस तरीके से डायग्राम होता है। इसका भी इम्प्लीमेंटेशन हम लोग एरे के हेल्प से या फिर लिंक लिस्ट के हेल्प से कर सकते हैं। इसमें भी हो गया initialize, enqueue, dequeue, peek. अगर यूजर को यूज करना हो, ठीक है, इस क्यू का यूज करना हो किसी भी प्रोग्राम क्लाइंट में, तो हम उसका इम्प्लीमेंटेशन नहीं करेगा, वो डायरेक्ट इस फंक्शन को कॉल करेगा और उसको यूज करेगा, ठीक ना। लेकिन इस फंक्शन का इम्प्लीमेंटेशन कैसे हुआ है मेमोरी में, वो अब एडीटी में पढ़ते हैं, ठीक ना। एडीटी में हम पढ़ते हैं, मतलब उसका इम्प्लीमेंटेशन यूजर नहीं जानता है, ठीक है। ये हमारा एडीटी कहलाता है, ठीक है। ये समझ में आया होगा। अब इसके हम थ्योरी पे आते हैं कि एडीटी क्या होता है, एग्जाम में आएगा तो आप क्या लिखोगे। तो अब हम थ्योरी पे आते हैं ABSTRACT DATA TYPES के। इसमें लिखा हुआ है abstract data type is a mathematical model और concept that defines a data type logically. Abstract data type क्या है, मैथमेटिकल मॉडल है और कॉन्सेप्ट है जो डेटा, जो डिफाइन करता है डेटा टाइप्स को लॉजिकली, मतलब लॉजिकली, फिजिकली नहीं। कोई फंक्शन दिया हुआ है उसको बस कॉल कर लो और उससे काम निकलवा लो, ठीक है। लेकिन वो उसका फिजिकल इंप्लीमेंटेशन कैसे हुआ मेमोरी में, वो उससे मतलब नहीं है, ठीक ना। एडीटी का बस मैथमेटिकल मॉडल और कॉन्सेप्ट है जिससे हम लोग क्या करते हैं, डेटा टाइप को लॉजिकली यूज करते हैं। लॉजिकली मतलब कि सिर्फ ज़रूरत के हिसाब से उसमें काम निकालो, ठीक ना। उसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे हुआ बैकएंड में, उससे मेमोरी में कैसे इम्प्लीमेंट हुआ उससे मतलब नहीं है, सीधा लॉजिकली उसे इम्प्लीमेंट कर लो, ठीक है। It specify a set of data and collection of operation that can be performed on data. ये क्या है, set of data and collection of operation है। क्या एडीटी क्या स्पेसिफाई क्या करता है, सेट ऑफ डेटा और collection of operation that can be perform on data. मतलब कि किसी भी डेटा पे क्या ऑपरेशन परफॉर्म हो सकता है, सिर्फ उसी को स्पेसिफाई करता है। मतलब कि कोई अगर हमें इनफिक्स टू पोस्टफिक्स करना है तो उसमें हमें पॉप ऑपरेशन या पुप ऑपरेशन परफॉर्म करना है, पुश या पॉप ऑपरेशन परफॉर्म करना है, तो वहाँ पे बस हम उसको मतलब उसका ऑपरेशन परफॉर्म कर देंगे, फंक्शन कॉल करेंगे, उसमें डेटा डालेंगे, एलिमेंट पुश और पॉप हो जाएगा। पर इसका मेमोरी में इम्प्लीमेंटेशन कैसे हुआ है, एरे की हेल्प से किए हैं या फिर लिस्ट, लिंक लिस्ट के हेल्प से किए हैं, वो स्पेसिफाई नहीं करता। एडीटी बस लॉजिकल मीनिंग को स्पेसिफाई करता है, ठीक है। फिर है the definition of ADT only mention what operation are to be perform but not how this operation will be implemented. बस डेफिनेशन क्या बताता है एडीटी का कि what operation to, what operation are to be perform, क्या ऑपरेशन परफॉर्म होने वाला है, ठीक है ना, क्या ऑपरेशन परफॉर्म होने वाला है, but now how this operation will be implemented, ये ऑपरेशन मेमोरी में कैसे इंप्लीमेंट हुआ है उससे मतलब नहीं है एडीटी को, बस उसे मत, उसको मतलब है कि हमें क्या ऑपरेशन परफॉर्म करना है। जैसे कि हमें पुश करना है तो हम डायरेक्ट पुश कर दिए, पॉप करना है तो पॉप कर दिए, पर उस पुश जो फंक्शन बनाया है उसमें क्या क्या हम डेटा टाइप्स वेरिएबल क्या लॉजिक लगा के पुश फंक्शन हम बनाए हैं उससे मतलब नहीं है, डायरेक्ट बस पुश ऑपरेशन कॉल करो हमारा काम हो जाएगा। जैसे वेटर को बुलाओ, बोल दो पाव भाजी लेके आ और पाव भाजी लेके आ जाएगा, हमें मतलब नहीं है कि उसकी रेसिपी क्या थी, क्या एलिमेंट डाला गया, उससे मतलब नहीं है, ठीक है। It does not specify how data will be organized in memory and what algorithm will be used for implementing the operation. इसको मतलब नहीं है कि डेटा जो है मेमोरी में कैसे ऑर्गेनाइज हुआ है, उसका उसमें कौन से एल्गोरिदम्स लगे हैं, ठीक ना, जो फंक्शन कॉल जो फंक्शन बना है उसमें कौन से ALGORITHM लगे हैं, उसमें कौन सा डेटा कैसे ऑर्गेनाइज हुआ है, उससे मतलब नहीं है, ठीक ना। इसको बस मतलब है कि आप सिर्फ उसको कॉल करो और अपना काम हो जाएगा। It is called abstract because it give an implementation independent view. यह ABSTRACT कहलाता है, ठीक है ना। क्यों कहलाता है? क्योंकि हमें इम्प्लीमेंटेशन इंडिपेंडेंट व्यू देता है। मतलब कि अगर स्टैक है तो हम, मेरी मर्जी है ना, हम एरे से करें या लिंक लिस्ट से करें, आप किसी से भी इंप्लीमेंट कर सकते हो, तो ये इंडिपेंडेंस देता है इम्प्लीमेंटेशन करने का, ठीक है। The process of providing only the essential and hiding, hiding the details is known as abstraction. क्या जो प्रोसेस है जिसमें हम सिर्फ इसेंशियल प्रोवाइड करते हैं, ये, ये लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। The process of providing only essential and hiding details is known as abstraction. ये जो है, ये आप कोई पूछेगा कि एब्स्ट्रैक्शन किसे बोलते हैं, आप ये लाइन बोल दो, काम हो जाएगा कि वैसा प्रोसेस जिसमें हम सिर्फ इसेंशियल दिखाते हैं और डिटेल्स जो हाइडिंग डिटेल्स को हम हाइड कर लेते हैं उसे हम एब्स्ट्रैक्शन बोलते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ। The user need not to know how data types is implemented. User को जरूरत नहीं होती है कि उसे ये भी जाने कि DATA TYPE कैसे इंप्लीमेंट हुआ है, बस आप ये जानते हैं कि अच्छा DATA TYPE ये DATA TYPE है, ये इससे ये काम होता है, बस इतना, लेकिन वो कैसे होता है मेमोरी में उससे मतलब नहीं है। For example we have been using int, हम लोग इंट का यूज करते हैं, फ्लोट का यूज करते हैं, करेक्टर डेटा टाइप्स का यूज करते हैं, only with the knowledge of values that they can take. बस इस नॉलेज पे कि वो कौन सा इंट है वो कौन सा वैल्यू लेगा, फ्लोट है तो वो कौन सा वैल्यू लेगा, करेक्टर है तो वो कौन सा वैल्यू लेगा, ठीक ना। An operation that can be performed on them without knowing any idea how this type are implemented. बस हम ये जानते हैं कि कौन सा DATA TYPE कौन सा वैल्यू लेगा और उस पर कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म होगा। इससे मतलब नहीं है कि इंट जो हम लिखे हैं int a equal to 5 उसका इम्प्लीमेंटेशन मेमोरी में कैसे हुआ है, उससे मतलब नहीं है। बस इंटीजर है तो इंट वैल्यू लेगा, फ्लोट है तो फ्लोट वैल्यू लेगा, करेक्टर है तो करेक्टर वैल्यू लेगा और उस पर क्या ऑपरेशन परफॉर्म होगा, और हमें सिर्फ उससे मतलब है, लेकिन ये मतलब नहीं है कि हम मेमोरी में वो कैसे इंप्लीमेंट होगा।
तो ये भी हमारा एक तरह का एडीटी हो जाता है। So a user only need to know what a data type can do but not know how it will be do it. बस यूजर को जानना होता है कि DATA TYPE एक कोई DATA TYPE है, इंट है, वो क्या करता है, पर ये नहीं जानना होता है कि वो कैसे करता है, ठीक है। ये एडीटी कहलाता है। Now we have defined three ADTs, namely list ADT, stack ADT and queue ADT. तो हमारे पास तीन ADTs होते हैं, कौन कौन से? List ADT, stack ADT and queue ADT. List आपके सिलेबस में मुझे नहीं दिखा तो हम स्टैक और क्यू के दिखा तो मैं उससे पढ़ाऊंगी आपको। लिस्ट एडीटी फिर भी डेफिनेशन देखने में क्या जाता है। लिस्ट एडीटी क्या होती है? A list contain element of same type arrange in sequential order. List क्या होता है कि सेम टाइप के एलिमेंट को, अ, कंटेन करके रखता है सीक्वेंशियल ऑर्डर में। लिस्ट क्या करता है? सेम टाइप के एलिमेंट को कंटेन करके रखता है सीक्वेंशियल ऑर्डर में, ठीक है। हम आगे देखते हैं stack and queue ADTs. Stack ADTs. A stack contains elements of same type arranged in sequential order and following operation can be performed on stack. Stack भी क्या करता है? सेम टाइप के एलिमेंट को सीक्वेंशियल ऑर्डर, सीक्वेंशियल ऑर्डर में कंटेन करके रखता है और उसमें बहुत ये सारे ऑपरेशन परफॉर्म होते हैं। पहला है initialize. Initialize a stack to be empty. Initialize function क्या करता है कि वो एक एम्प्टी स्टैक को इनिशियलाइज कर देता है। फिर दूसरा है push. Insert an element at one end of the stack called top. Push क्या करता है? वो स्टैक के टॉप पे एक एलिमेंट को पुश कर देता है। जैसे कि ये एलिमेंट है, ठीक ना, ठीक है, ये स्टैक है, इसका टॉप क्या हो गया, ये हो गया, ये इसका टॉप हो गया, ठीक है, ये इसका टॉप हो गया। इस पे क्या करेगा, ये एक एलिमेंट यहाँ पे पुश कर देगा। पुश हम ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो यहाँ पे एक एलिमेंट को पुश कर देगा, ठीक है। बस हम ये फंक्शन कॉल किए पुश और यहाँ पे पुश हो गया, पर ये कैसे पुश हुआ उससे मतलब नहीं है, एडिटीज इसे ही कहते हैं। फिर है pop operation, remove and return the element at the top of stack if it not empty, if it is not empty. क्या करता है, ये जो फर्स्ट एलिमेंट है यहाँ पे टॉप एलिमेंट जो है हमारा, टॉप पे जो एलिमेंट है इसको क्या करता है, रिमूव कर देता है, ठीक है। अगर स्टैक एम्प्टी नहीं है तो उसको रिमूव कर देता है। फिर है peek operation, return the element at the top of stack without removing it if this stack is not empty. Peek क्या करता है, वो जो टॉप पे जो एलिमेंट है, टॉप पे जो एलिमेंट है उसको क्या करता है, रिटर्न कर देता है विदाउट रिमूविंग इट। पुश में, पॉप में क्या था, उस एलिमेंट को रिमूव भी कर देता है, पर पीक में क्या, सिर्फ उस एलिमेंट को रिटर्न कर देता है लेकिन उसे डिलीट नहीं करता है। फिर है size, return the number of element in stack. क्या करता है, इस एक स्टैक में कितना एलिमेंट स्टोर है उसके नंबर को यह रिटर्न कर देता है। साइज यहाँ पे कितने इसकी साइज है, थ्री एलिमेंट है तो उसकी साइज क्या हो जाएगी, थ्री। फिर है is empty, return true if stack is empty, otherwise return false. Is empty क्या करता है कि अगर स्टैक, अ, एम्प्टी है तो ट्रू रिटर्न करता है, नहीं तो फॉल्स रिटर्न करता है। उसी तरीके से is full, return true if no more element can be pushed, otherwise return false. क्या करता है, इज फुल क्या करता है कि अगर चेक करता है कि अगर स्टैक में और एलिमेंट नहीं जाएगा तो सो ट्रू रिटर्न करता है, नहीं तो फॉल्स। अगर मतलब कि स्टैक अगर फुल है तो ट्रू रिटर्न करता है, नहीं तो फॉल्स रिटर्न करता है। अब हम देखते हैं क्यू एडिटीज।
फिर हमारा queue ADTs. A queue contain element of same type arranged in sequential order and following operation can be performed on stack. Queue ADTs भी क्या है कि बिल्कुल ये भी क्या करता है, सेम टाइप ऑफ एलिमेंट को अरेंज करके रखता है सीक्वेंशियल ऑर्डर में और फॉलोइंग ऑपरेशन उस पर परफॉर्म होते हैं। क्यू में क्या होता है कि एक एंड से एलिमेंट जाता है, दूसरे एंड से एलिमेंट रिमूव होता है, ठीक ना। पहला क्या ऑपरेशन क्या है, initialize, initialize the queue to be empty. ये भी क्या करता है, जैसे कि स्टैक में था इनिशियलाइज, वैसे ही यहाँ पे भी एक खाली क्यू को इनिशियलाइज कर देता है। फिर दूसरा है इन क्यू, जैसे कि उसमें पुश था वैसे ही इन क्यू है। Insert an element at the one end of the queue, ये भी क्या करता है, इसमें एक एलिमेंट को इंसर्ट कर देता है एक एंड पे, मतलब यहाँ पे एक एलिमेंट को इंसर्ट कर दिया। Dequeue, remove and return the first element of the queue if it is not empty. First element queue बोल रहा है, जैसे कि एक एलिमेंट आया, ठीक है, फिर दूसरा एलिमेंट आया तो ये वाला तो यहाँ चल जाएगा ना, फिर यहाँ पे इंसर्ट होगा, फिर तीसरा एलिमेंट आएगा तो फिर ये वाला इधर चल जाएगा, फिर यहाँ पे एलिमेंट इंसर्ट होगा। तो फर्स्ट वाला एलिमेंट क्या हुआ, फर्स्ट तो ये एलिमेंट हुआ ना, पहले ये आया, फिर ये आया, फिर ये आया, तो इसको रिमूव कर देता है और रिटर्न भी कर देता है डी क्यू। इसी तरीके से पीक है, return the element of the queue without removing it if the queue is not empty. अगर क्यू एम्प्टी नहीं है तो क्या करता है, फर्स्ट एलिमेंट को रिटर्न कर देता है लेकिन उसको रिमूव नहीं करता है, जैसे कि स्टैक में था वैसे ही। और if it is not empty, अगर क्यू एम्प्टी है तो कहाँ से रिटर्न करेगा, है ना। फिर है size, return the number of element in the queue. ये भी क्या करता है, क्यू में कितने एलिमेंट है उससे उसको रिटर्न कर देता है, उससे उस क्यू का हम साइज गेट करते हैं, है ना। फिर है is empty, same queue empty है कि नहीं चेक करता है, अगर एम्प्टी है तो ट्रू, फुल है, अगर एम्प्टी नहीं है तो false, return true if queue is empty, otherwise return false. उसी तरीके से is full, return true if no more element can be inserted. अगर क्यू फुल है तो उसमें और एलिमेंट तो इंसर्ट होगा नहीं, तो फुल है तो ट्रू रिटर्न करेगा, अदरवाइज रिटर्न फॉल्स, नहीं तो वो फॉल्स रिटर्न करेगा। तो हम क्यू और स्टैक एडिटीज को देख चुके हैं और हम एडिटीज को भी देख चुके हैं। From this definition, we can clearly see that the definition do not specify how these ADTs will be represented in how operation will be carried out. जब हम डेफिनेशन देखें स्टैक और क्यू एडिटीज का, वहाँ पे कितने सारे फंक्शन थे, उससे हमें ये क्लियरिफाई तो नहीं हुआ ना कि एडिटीज कैसे मेमोरी में रिप्रेजेंट होगा। हम ये बस ये जानते हैं कि अच्छा ये फंक्शन को कॉल करेंगे तो ये ऑपरेशन परफॉर्म होगा, पर वो मेमोरी में कैसे इंप्लीमेंट होगा वो हम नहीं जानते हैं। तो एडिटीज बस ये स्पेसिफाई करती है कि कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म होगा किस फंक्शन को कॉल करने से, बट कैसे इंप्लीमेंटेशन होगा वो नहीं स्पेसिफाई करती है। There can be different way to implement an ADT. For example, stack ADT and queue ADT can be implemented using array or linked list. Stack ADTs और queue ADTs can be implemented. हम चाहे array से भी implement करवा सकते हैं और linked list से भी implement करवा सकते हैं, ठीक है। तो आगे हम देखेंगे कि ADTs और DS data structure में क्या सिमिलरिटीज और क्या डिफरेंस है।
फिर है हमारा ADTs and data structure, abstract data type और DATA STRUCTURE. अब हम देखेंगे ABSTRACT DATA TYPES और DATA STRUCTURE के बीच में क्या सिमिलरिटीज है, क्या डिफरेंसेस है, ठीक ना। हम देखते हैं data structure is a programming construct use to implement an ADT. ADTs को इम्प्लीमेंट करने के लिए हम लोग DATA STRUCTURE का यूज करते हैं। जितने हमने एडीटीज देखे, स्टैक और क्यू एडीटीज हमने देखे, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए हम लोग DATA STRUCTURE का DATA STRUCTURE का यूज करते हैं। DATA STRUCTURE क्या है? हमारा PROGRAMMING कंस्ट्रक्ट है। क्या है? हमारा PROGRAMMING कंस्ट्रक्ट है एडीटीज को इम्प्लीमेंट करने का, ठीक है। It is physical implementation of ADTs. जो हमारा फिजिकल इम्प्लीमेंटेशन होता है एडीटी का, मतलब स्टैक एडीटी हो गया या फिर क्यू एडीटी हो गया, उसका जो फिजिकल इम्प्लीमेंट होता है, जो एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन होता है, जो हम एरे के हेल्प से या फिर लिंक लिस्ट के हेल्प से करते हैं, मतलब एक्चुअल PROGRAMMING जो हम करते हैं वो हम DATA STRUCTURE के थ्रू करते हैं। मतलब क्या DATA STRUCTURE मतलब क्या एरे और लिंक लिस्ट के हेल्प से करते हैं, है ना। All operation specified in ADTs are implemented through function in the physical implementation. हमने जितने भी ऑपरेशंस देखे हैं एडीटीज में, जैसे कि push, pop, enqueue, dequeue, is full, is empty, peek, जितने भी ऑपरेशन देखे हैं उसका फिजिकल इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा? DATA STRUCTURE के थ्रू ही होगा, ठीक ना। DATA STRUCTURE मतलब एरे और लिंक लिस्ट के थ्रू होगा, मतलब physical implementation, implementation actual implementation of ADTs कैसे होता है? DATA STRUCTURE के थ्रू होता है, ठीक है। A data structure that implement an ADT consist. अब ऐसा DATA STRUCTURE जो एडीटी को इम्प्लीमेंट करता है, कंसिस्ट करता है, किस किस चीज़ों को कंसिस्ट करता है? Of collection of variables for storing data specified in ADTs. ADTs में जितने भी, जैसे कि कोई ऑपरेशन है या फिर कोई भी एडीटीज है, उसमें उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए क्या क्या वेरिएबल्स लगेंगे उसका कलेक्शन रखता है, ठीक है। फिर algorithm for implementing the operation specified in ADTs. ADTs में जितने भी जो भी कोई भी एडीटीज है उसका कोई फंक्शन है या फिर एडीटीज खुद हो, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए जो ALGORITHM लगेगा उसका भी क्या होता है, उसको भी ALGORITHM को कंसिस्ट कर, करता है, उसका ALGORITHM का इम्प्लीमेंटेशन करता है। कौन करता है? DATA STRUCTURE, ठीक है। DATA STRUCTURE ही उसके वेरिएबल्स, कलेक्शन ऑफ वेरिएबल्स भी रखता है एडीटीज में, जो भी स्पेसिफाइड है एडीटीज उसके वेरिएबल्स को भी का भी इम्प्लीमेंटेशन करता है और साथ ही साथ उसके जो एल्गोरिदम्स है उसका भी इम्प्लीमेंटेशन करता है DATA STRUCTURE. मतलब सिंपल सा आप ये जानो ना, सिंपल सा सिंपल सा बात तो यही निकलता है ना कि एडीटीज का इम्प्लीमेंटेशन DATA STRUCTURE के थ्रू होता है। एडीटीज मतलब स्टैक और क्यू का इम्प्लीमेंटेशन एरे और लिंक लिस्ट के हेल्प से होता है, सीधा सा बात। फिर है ADT is the logical view of data and the operation to manipulate the data, while data structure is the actual representation of data and algorithm to manipulate the data. ADTs क्या है? लॉजिकल व्यू है। लॉजिकल व्यू मतलब कि वहाँ पे ऑपरेशंस दिए हुए हैं, एडीटीज दिए हुए हैं, उसका हमें क्या करना है, सिर्फ कॉल करके उसका यूज करना है, मतलब लॉजिकली हम उसको यूज कर रहे हैं, ठीक ना। जैसे कि इंट है, उसमें हम लोग वैल्यू डाल के उसका इंप्लीमेंट कर देते हैं, तो उसे हम लॉजिकली यूज कर रहे हैं, बट उसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे हुआ है मेमोरी में वो हमें नहीं पता। तो वो हम क्या करते हैं, DATA STRUCTURE में हम लोग फिजिकल इम्प्लीमेंटेशन मतलब एक्चुअल रिप्रेजेंटेशन हम लोग करते हैं कि अगर वो जो ऑपरेशन है, जो भी ऑपरेशन है उसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा, उसका रिप्रेजेंटेशन, एक्चुअल रिप्रेजेंटेशन कैसे होगा, उसका कोडिंग हम कैसे करेंगे, कोडिंग हम उसका कैसे करेंगे, मेमोरी में कैसे चीज़ें स्टोर होगी, ठीक है। Representation of data and algorithm to manipulate the data. Data को मैनिपुलेट करने के लिए क्या है, DATA STRUCTURE एक्चुअल रिप्रेजेंटेशन करता है डेटा और एल्गोरिदम्स का, ठीक है। We can say that the ADT is a specification language for DATA STRUCTURE. ADTs को हम कह सकते हैं कि ADTs क्या है, DATA STRUCTURE का स्पेसिफिकेशन लैंग्वेज है, तो उसी को तो वो इम्प्लीमेंट कर रहा है, DATA STRUCTURE इसको इम्प्लीमेंट कर रहा है, ADTs को इम्प्लीमेंट कर रहा है, तो हम लोग कह सकते हैं ADTs क्या है, स्पेसिफिकेशन लैंग्वेज है DATA STRUCTURE का। ADT is a logical description while DATA STRUCTURE is a concrete. ADT क्या है, लॉजिकल डिस्क्रिप्शन है, लॉजिकल डिस्क्रिप्शन मतलब कि आप सिर्फ उसका लॉजिकली उसको यूज़ कर रहे हो ना, सिर्फ ऑपरेशन को कॉल कर रहे हो और काम हो जा रहा है। बट क्या है, DATA STRUCTURE कॉन्क्रीट है। कॉन्क्रीट मतलब हर एक हिस्से को तोड़ तोड़ करके कैसे चीज़ें हो रही है वो पता चलता है DATA STRUCTURE के थ्रू, ठीक है। That is ADT tell us what is to be done. ADT हमें क्या बताता है कि क्या चीज़ होगी, इस चीज़ से क्या चीज़ होगी। And DATA STRUCTURE tell us how to do it. DATA STRUCTURE क्या बताता है कि अच्छा ये चीज़ है, इससे ये काम हो रहा है, तो ये कैसे हो रहा है, इंटीजर है उसमें हम इंटीजर वैल्यू, अ, स्टोर कर रहे हैं तो वो आखिर कैसे स्टोर हो रहा है, उसका मतलब स्क्रैच से चीज़ें चलती है DATA STRUCTURE में, सब कुछ पता चलता है कि अच्छा ये चीज़ ऐसे हो रही है। पर ADTs बस हमें बताती है कि अच्छा इस चीज़ से ये काम होगा, बस। The actual storage or representation of data and implementation of algorithm is done in DATA STRUCTURE. DATA STRUCTURE में क्या होता है, डेटा का एक्चुअल स्टोरेज होता है और रिप्रेजेंटेशन होता है, साथ ही साथ ALGORITHM का इम्प्लीमेंटेशन भी होता है। मतलब एक्चुअल चीज़ जो होती है वो DATA STRUCTURE में होती है। ADTs में बस हमें ये बता दिया जाता है कि अच्छा इस चीज़ से इस, ये चीज़ होगी, पुश से एलिमेंट पुश होगा, पॉप से एलिमेंट पॉप होगा, बट वो कैसे होगा वो हमें DATA STRUCTURE में पता चलता है। तो यही था हमारा ADTs और DATA STRUCTURE. तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट भी करें कि आपको लेक्चर कैसा लगा, और साथ ही साथ हमारे साथ बने रहिए। आगे हमारे साथ कंटिन्यू करने के लिए आप हमारा कोर्स परचेज कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक दिया गया है, वहाँ पे जाके आप कोर्स परचेज कर सकते हो। कॉम्बो प्राइस है हमारा 1049 और आपको एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पढ़ना है तो आप 300 दे के पढ़ सकते हो। और साथ ही साथ जो नोट्स हैं उसका नोट्स आपको ऐप पे मिल जाएगा, तो आप ऐप डाउनलोड करके नोट्स वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बाय।